लागड़ान के चौते चरण में महानगर में सबजी और फलो की डोर टो डोर सप्लाई 31 मई तक जारी रहेगी इस संबन में सिटी मजिस्ट अभिनो रंजन सिर्वास्तों ने बताई कि सुभा पांच बजे से ही मंडी समीती के अधिकारी और अढ़ादियों के साथ बैठक करके रेट को निधारित कर लेते हैं और यह तेह कर दिया जाता है कि आज इस रेट पर सबजी और फल बिकेगा और यह रेट विभिन ग्रूपों और विभिन पोर्टल के माध्यम से जनता को पता चल जाता है और रेट का प्रभावी अनुपालन कराने सिविल डिफेंस लेगपालों की टीम लगी हुई है यह टीम यह चेक करती है कि कोई भी ठेला सबजी विक्रेता अधिक रेट पर सबजी ना बेश सके अगर कोई भी ठेला सबजी विक्रेता अधिक रेट पर सबजी बेशता है तो ततकाल उसके खिलाफ कारवाई की जाती है और यह प्रक्रिया पूरे लॉग जाउन 31 मई तक चलता रहेगा इस संबन्द में गोरकपुर न्यूस से बात करते हैं और एक वाजीव डिसाइड करते हैं कि ये रेट पर सब्जी विखेगी वो रेट हम कई गुरूपों के माध्यम से और विविन पोर्टल्स के माध्यम से सबको बता देते हैं जनता को और जो भी ठेले वाल लेखपाल लगे हुए हैं कि वह रेट चेक करने के लिए कि इस सब्जी बेची तो नहीं जा रही है अगर इससे ज्यादा बेची जाते हैं तो यह रेट अभी प्रोसेस पूरा 31 महीं देख चलता रहेगा हमारा पुरा प्रयास है कि जनता कि घर गर थकम ठेलों को माध्यम स अवश्यक काम है तो वह पास बनवाएं उसके बाद बहार निकलें जो दुकानें की छूट दी गई है जिनको जिन वेफसायों करने के छूट दी गई है वो पहले यह पास बनवा लें उसके बाद ही वेफसाय करें और सोशल डिस्टेंसिंग नॉम्स का पूरा पालन करें आपके लिए होम डिरिवरी सबजीयों की फल की यह वैवस्ता शुरू से की जा रही है वो अभी कॉंटिनू रहेगी और आपसे अपी लिए घरी में रहे है